आज विधानसभा के बाहर हमारा प्रदर्शन था, जो जन विरोधी नीतियां हैं सरकार की, उस पर विधानसभा के अंदर तो हमने बात कही, लेकिन मुझे इस बात का खेद है कि जिस प्रकार से हमारे रास्ते के सामान्य चलने के रास्ते भी बंद कर दिए, हमारे सांसद भी आए तो उनको भी चलने से रोका गया कार्यक्रम स्थल तक पहुंचने के लिए, और यहाँ तक कि विधानसभा आने के लिए भी यहाँ तक भी रोका गया। और दूसरी बात अध्यक्ष महोदय, हम प्रदर्शन कर रहे थे और प्रदर्शन करते करते हम शांतिप्रिय ढंग से सारा वहाँ उस कार्यक्रम को करना चाह रहे थे और हमने किया भी, लेकिन उसके बावजूद भी हमारे सदस्य हमारे डॉक्टर जनकराज जी को सिर में लाठी लगी है। बचाव हो गया लेकिन चोट तो लगी है, यह हकीकत है जिसकी मैं निंदा करता हूँ। ये आवश्यकता ही नहीं है, इस Himachal Pradesh में ऐसी स्थिति होती नहीं है। ये प्रदर्शन आप भी करते रहे, हम भी करते रहे, लेकिन इस तरह की स्थिति पैदा कर देना कि विधायकों को भी दस बार पूछ करके कि तुम कहाँ जा रहे हो, आप रुकिए। कई लोग, कई नए विधायक ऐसे जिनको इस, आपके जो सुरक्षाकर्मी वहां पर पहचानते नहीं हैं और बहुत जलालत का वो लगता है वो इस तरह से। लेकिन सबसे बड़ी बात ये है कि वहाँ ये वहाँ हमारे विधायक महोदय जी को, डॉक्टर जनक जी को बहुत गंभीर चोट लगने से बच गई, लग, लगी तो है अभी उसके बावजूद भी, लेकिन बचाव हो गया है, ये मैं कहना चाहता हूँ अध्यक्ष महोदय, जिसकी मैं निंदा करता हूँ।